जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। Daily Read Book में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग 8 अप्रैल 2021 का पेपर देखेंगे और यह सेकेंड शिफ्ट का पेपर है। यह N T P C C B T one का पेपर है। आज हम जिस पेपर का अध्ययन करेंगे वह छिहत्तरवां पेपर होगा, यानी इससे पहले हम लोग 75 पेपर का अध्ययन कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में playlist लिंक दिया हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। इन सभी पेपर का pdf डाउनलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही Telegram link दिया हुआ है, वहां से आप टेलीग्राम ज्वाइन करके सभी pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग जनरल अवेयरनेस के प्रश्नों को देखेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इनमें से किसे भारत सरकार का पहला विधि अधिकारी माना जाता है? तो इसका आंसर होगा अटॉर्नी जनरल। भारत का पहला विधि अधिकारी अटॉर्नी जनरल को माना जाता है। अभी वर्तमान में अटॉर्नी जनरल हैं के के वेणुगोपाल। एम एस स्वामीनाथन भारत में हुई इनमें से किस आर्थिक क्रांति से संबंधित है? तो एम एस स्वामीनाथन का संबंध है हरित क्रांति से। भारत में हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। रजत क्रांति का संबंध इनमें से किससे है? तो रजत क्रांति का संबंध अंडे उत्पादन से है। स्वतंत्र भारत के प्रथम विदेश मंत्री कौन थे? तो इसका आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। स्वतंत्र भारत के प्रथम विदेश मंत्री थे जवाहरलाल नेहरू। बलदेव सिंह रक्षा मंत्री थे। सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति हुए। इनमें से किस इलाके में ऊंचे क्षेत्र और खारे रेतीले समतल मैदान तथा दलदली क्षेत्र शामिल हैं? तो इसका आंसर होगा कच्छ का रण। कच्छ का रण जंगली गधों के लिए प्रसिद्ध है। लूनी नदी कच्छ के रण में ही गायब हो जाती है। इनमें से कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद को जातियों, उपजातियों एवं जनजातियों को अनुसूचित जातियों की सूची में शामिल करने और उसे बाहर करने की शक्ति प्रदान करता है? तो इसका आंसर होगा अनुच्छेद 341।
गोटीपुआ नृत्य क्या है? तो गोटीपुआ ओडिशा में युवा लड़कों का नृत्य है गोटीपुआ। गोटीपुआ नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो ओडिशा से राज्य से है। इनमें से किस अंतर्ग्रहीय अंतरिक्ष यान ने 2011 में पृथ्वी से यात्रा शुरू की और जुलाई 2016 में बृहस्पति ग्रह पर पहुंचा? तो इसका आंसर होगा जूनो। द्रवों में घर्षण को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा श्यानता। द्रवों में घर्षण को श्यानता कहा जाता है। इनमें से किस राज्य को अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए के तहत विशेष दर्जा प्रदान किया गया है? तो इसका आंसर होगा नागालैंड। इनमें से कौन सी भारत और चीन के मध्य स्थित तीन व्यापारिक जांच चौकियों में शामिल नहीं है? तो इसका आंसर होगा खैबर दर्रा। किला मुबारक स्मारक कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा पंजाब में। किला मुबारक स्मारक पंजाब में स्थित है। ब्रिटिश भारत शासन के अधीन उन्नीस सौ सैंतीस के प्रांतीय चुनावों के दौरान पंजाब राज्य में किस पार्टी की सरकार बनी थी? तो इसका आंसर होगा यूनि यूनियनिस्ट पार्टी। विद्यांजलि परियोजना क्या है? तो विद्यांजलि राजकीय विद्यालयों में शैक्षणिक कार्यों में सहायता हेतु स्वयं सेवक विद्यांजलि परियोजना। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ बिरानवे में ईस्वी में। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। भारत और नेपाल दोनों देशों से होकर बहने वाली नदी मेची इनमें से किसकी सहायक नदी है? तो इसका आंसर होगा गंडक की सहायक नदी है मेची। भारत की पहली गणतंत्र दिवस परेड के मुख्य अतिथि कौन थे? तो इसका आंसर होगा इंडोनेशिया के राष्ट्रपति। भारत की पहली गणतंत्र दिवस परेड के मुख्य अतिथि थे इंडोनेशिया के राष्ट्रपति। चैसू किस राज्य का प्रसिद्ध व्यंजन है? तो इसका आंसर होगा उत्तराखंड। चैसू उत्तराखंड राज्य का व्यंजन है। किस स्वतंत्रता सेनानी ने मुंडक उपनिषद से लिए गए शब्द सत्यमेव जयते को लोकप्रिय बनाया? तो इसका आंसर होगा मदन मोहन मालवीय।
जल में डैश मिलाकर यानी जल में क्या मिलाकर जल की अस्थायी कठोरता को दूर किया जा सकता है? तो इसका आंसर होगा वॉशिंग सोडा यानी सोडियम कार्बोनेट। हैदराबाद शहर किस पठार में स्थित है? तो इसका आंसर होगा डेक्कन पठार। हैदराबाद शहर डेक्कन पठार में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी UNDP United Nation Development Programme की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। भारत में स्थित दो अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्रों में से एक श्रीहरिकोटा कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा आंध्र प्रदेश। श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है। बैरम खां किसका बेटा था जिसने अकबर के दरबार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो बैरम खां अब्दुल रहीम खान ए खाना, सॉरी अब्दुल रहीम खान ए खाना बैरम खां का बेटा था जिसने अकबर के दरबार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आर्थिक शब्दावली में एनएसडीएल का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आंसर होगा national security depository limited. Mising जनजाति के लोग किस द्वीप पर निवास करते हैं? तो इसका आंसर होगा माजुली द्वीप पर। मिसिंग जनजाति के लोग माजुली द्वीप पर निवास करते हैं। भारत में पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम मंजूरी किसके द्वारा प्रदान की जाती है? तो इसका आंसर होगा राष्ट्रीय विकास परिषद यानी सीएसओ, सॉरी राष्ट्रीय विकास परिषद, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। अगला प्रश्न है, इनमें से किस महानगर का नाम स्वतंत्रता के बाद से अब तक नहीं बदला गया? तो इसका आंसर होगा दिल्ली। इनमें से कौन ब्रिटिश पार्लियामेंट का प्रथम राष्ट्रीय सदस्य था? तो इसका आंसर होगा दादा भाई नौरोजी। इसे ही वयोवृद्ध पुरुष कहा जाता है, ग्रैंड ओल्ड मैन। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल डायर की हत्या इनमें से किसने की थी? तो इसका आंसर होगा सरदार उधम सिंह ने। जनरल डायर की हत्या सरदार उधम सिंह ने किया था।
निकट दृष्टि दोष को किस क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा मायोपिया। निकट दृष्टि दोष को मायोपिया कहा जाता है, जबकि दूर दृष्टि दोष को हाइपरमेट्रोपिया कहा जाता है। निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु दिखाई देती है, जबकि दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस के चश्मा का प्रयोग किया जाता है, जबकि हाइपरमेट्रोपिया यानी दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस के चश्मों का प्रयोग किया जाता है। प्राइजोबायोपिया है वैसा जिसमें दूर की वस्तु और नज़दीक वस्तु दोनों प्रभावित होती है। ऐसा प्रायः वृद्ध लोगों में होता है और इस दोष को दूर करने के लिए प्रायः द्विफोकसी लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो इस वीडियो इस प्रश्न से इतना प्रश्न क्लियर हो जाता है। अगला प्रश्न है, इनमें से किसे अखिल भारतीय सेवाओं का जनक माना जाता है? तो इसका आंसर होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल को अखिल भारतीय सेवाओं का जनक माना जाता है। Statue of unity Sardar Vallabh Bhai की मूर्ति है गुजरात में, जो विश्व की सबसे बड़ी मूर्ति में से एक है। 1931 ईस्वी में कराची अधिवेशन के अध्यक्ष भी सरदार वल्लभ भाई पटेल ही रहे थे और उसमें सर्वप्रथम मौलिक अधिकार की मांग किया गया था। बारदोली सत्याग्रह का संबंध भी सरदार वल्लभ भाई पटेल से ही है और बारदोली सत्याग्रह के दौरान ही बारदोली के महिला ने इन्हें सरदार की उपाधि दी थी। अगला प्रश्न है, इनमें से किस मिश्रण का उपयोग सोने को शुद्ध करने के लिए किया जाता है? तो इसका आंसर होगा एक्वारेजिया। एक्वारेजिया का उपयोग सोने को शुद्ध करने के लिए किया जाता है। एक्वारेजिया में एच एन ओ थ्री और एच सी एल होता है। एच एन ओ थ्री और एच सी एल का अनुपात एक तीन का होता है। अगला प्रश्न है, उस टाइपराइटर जैसे उपकरण को क्या कहा जाता है जिसका उपयोग कंप्यूटरों में डेटा भेजने या कमांड देने के लिए किया जाता है? तो इसका आंसर होगा keyboard. Bank of Madras, bank of Calcutta और बैंक ऑफ बॉम्बे का विलय करके किस बैंक का गठन किया गया? तो इसका आंसर होगा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। और इंपीरियल 1921 ईस्वी में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना किया गया था और उसके बाद उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को ही एसबीआई में परिवर्तित कर दिया गया।
अगला प्रश्न है, इनमें से किस कंपनी ने भारत का प्रथम social mobile wallet Udio launch किया? तो इसका आंसर होगा ट्रांसर्व। भारतीय विज्ञान संस्थान भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलोर के प्रथम भारतीय निदेशक कौन थे? तो इसका आंसर होगा सी वी रमन। इनमें से किसके द्वारा दिल्ली सल्तनत में इक्ता प्रणाली को संस्थागत रूप में लागू किया गया था? तो इसका आंसर होगा इल्तुतमिश। निद्रालुता रोग स्लीपिंग सिकनेस इनमें से किसके कारण होता है? तो इसका आंसर होगा सीसी मक्खी। इंटरनेट के संदर्भ में आईएसपी का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आंसर होगा internet service provider. Internet service provider ISP का फुल फॉर्म होता है। असंगत क्लासिफिकेशन का क्वेश्चन है ऑड मैन आउट। चेचक, बुखार, इन्फ्लुएंजा, पित्तज्वर। तो इसका आंसर होगा बुखार। तो इस वीडियो में इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। पढ़िए, बढ़िए, समझिए, लिखिए, जितना जैसे हो सके वैसे कहीं से कुछ सीखने के प्रयास करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।